नमस्ते मेरे प्यारे भाई, आज का सबसे बड़ा मुद्दा कि सर मैं मैथ डेली पढ़ता हूं, सर मैंने सिलेबस भी पूरा किया है, सर बैच भी लिया है, यूट्यूब भी देखता हूं, उसके बावजूद भी सर मेरे एग्जाम में मैथ के सारे सवाल ठीक नहीं होते, मेरे मॉक टेस्ट में सारे क्वेश्चंस ठीक नहीं होते। अगर मैं प्री का टेस्ट देता हूं तो 25 में से 19-20 सवाल ही ठीक होते हैं और मेंस का देता हूं तो 30 में से 22-23 सवाल ही ठीक होते हैं। ऐसा क्यों और ये कब तक चलेगा और मुझे तैयारी करते हुए कई साल बीत गए हैं। तो मेरे भाई इन सभी सवालों के जवाब आपको एक सिंगल वीडियो में मिलेंगे। अगर आपसे मैथ के पेपर में या मॉक टेस्ट में सारे सवाल ठीक नहीं हो रहे तो इसका मतलब आपने सारे सवाल ठीक करने लायक ढंग से पढ़ा ही नहीं। आपने मेरे दोस्तों पानी तो पी लिया, नॉर्मल पानी, लेकिन वो आपने अमृत नहीं पिया, वो आपने अमृत नहीं पिया जो आपको पीने की जरूरत थी सारे के सारे सवाल ठीक करने के लिए मेरे भाई। और इस वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक देखना। अगर इस वीडियो में जो आपको एडवाइस दूंगा, जो मैं आपको सजेशन दूंगा, अगर वो आपने अपने जीवन में जो है इंप्लीमेंट कर लिया तो मैं आपको विश्वास देता हूं कि आप मैथ के प्री में और मेंस में दोनों ही एग्जाम में सारे के सारे क्वेश्चन 100% एक्यूरेसी के साथ ठीक करोगे मेरे भाई। मैं आपसे कुछ सवाल पूछूंगा, वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक देखना, वरना बहुत पछताओगे, फिर अगले साल फिर यही कहोगे सर सारे सवाल ठीक नहीं हुए। जब हर साल पेपर लेती है एसएससी तो आपको पता है कि एक ही एग्जामिनर है जो सारे पेपर बना रहा है एसएससी के, टीसीएस के द्वारा। वही सीजीएल का पेपर लेता है, सीएचएसएल का, सीपीओ का, एमटीएस का, सिलेक्शन पोस्ट का, जीडी का, सारे एग्जाम एक ही जो है एग्जामिनर बना रहा है। आप बताओ जब हर साल सीजीएल का पेपर होता है तो 900 सवाल आ जाते हैं लगभग, अगर 36 शिफ्ट में पेपर होता है। सीएचएसएल के मेरे दोस्तों 900 सवाल आ जाते हैं। जब एमटीएस का पेपर होता है तो 50 से ज्यादा शिफ्ट में पेपर होता है, 50 से ज्यादा शिफ्ट में, यानी कि और एक शिफ्ट में 20 सवाल आते हैं, तो लगभग जो है 1200 क्वेश्चन एमटीएस के पेपर के आते हैं हर साल। जब एसएससी जीडी का पेपर होता है उसमें भी 20 क्वेश्चन आते हैं हर साल। जो है मेरे दोस्तों 50 से ज्यादा शिफ्ट में पेपर होता है, बारह क्वेश्चन, 1200 क्वेश्चन जीडी के पेपर में आ जाते हैं। अब आप ये देखिए कि जब सीपीओ का पेपर होता है तो एक शिफ्ट में 50 सवाल आते हैं, हर साल 6 शिफ्ट में पेपर होता है, 300 क्वेश्चन आपके सीपीओ के पेपर में होते हैं और 300 ही क्वेश्चंस आपके सिलेक्शन पोस्ट के पेपर में होते हैं। और जब सीजीएल और सीएचएसएल का मेंस होता है तो आप ये मान लीजिए कि 100 क्वेश्चन मेंस के पेपर में होते हैं। तो अगर मैं इनको मोटा मोटी जोड़ लूं तो आप मुझे बताओ कि हर साल, ये मैं केवल मेन मेन एग्जाम की बात कर रहा हूं, 1200, 1200, 2400 और 600, 3000 और ये 4000, ये हो गए लगभग 4900 क्वेश्चन, ये अप्रोक्स 4900 यानी कि लगभग 5000 सवाल हो गए लगभग।
ये हर एक साल की बात कर रहा हूं और बड़े बड़े एग्जाम की, सीजीएल की, सीएचएसएल की, एमटीएस की, जीडी की, सीपीओ की, सिलेक्शन पोस्ट और जो मेंस का पेपर होता है। मैं आपसे पूछना चाहता हूं, अगर आप पिछले पांच साल के क्वेश्चंस लगाओगे तो पांच साल में कितने सवाल हो जाएंगे? पच्चीस हजार सवाल। आप मुझे बताओ कि आपने इन पच्चीस हजार में से कितने सवाल कर लिए? दिल पे हाथ रख के मुझे बताओ कि आपने इन पच्चीस हजार में से कितने सवाल कर लिए जो आप मैथ के पेपर में सारे सवाल ठीक करके आओ। अब तो वो ट्रेंड चला गया कि भैया पिछले बीस साल के सवाल लगाओ, पिछले दस साल के सवाल लगाओ। हम भी खुल के चिल्लाते हैं कि केवल पिछले पांच साल के सवाल लगा लो, वही काफी है। आपने इन पच्चीस हजार में से कितने कर लिए? चलो थोड़ा कम कर देते हैं, ज्यादा पुरानी बात नहीं जाते, आप नए जवान खून हो। पिछले तीन साल के क्वेश्चन भी आप लगाओ तो कितने हो जाते हैं? पंद्रह हजार क्वेश्चंस। आपने पंद्रह हजार में से कितने सवाल कर लिए? अगर मार्केट में जाओगे आठ हजार क्वेश्चंस की भी किताब लोगे तो इतनी मोटी किताब होती है, उसको करने में बच्चे की हालत खराब हो जाती है। क्या इतने सवाल करना पॉसिबल है? क्या जरूरी है वाकई में? या कोई करता है? नहीं भाई, मैं आपको एक ऐसा रास्ता बताऊंगा कि या आप ये पंद्रह हजार सवाल को निचोड़ पूरा कर लोगे बहुत कम क्वेश्चन प्रैक्टिस करके। कैसे? ध्यान से सुनेगा मेरे भाई, मैं केवल पिछले तीन साल की बात कर रहा हूं। ये पंद्रह हजार सवाल करने की जरूरत नहीं। अगर मैं पंद्रह हजार सवालों का एक निचोड़ मात्र पंद्रह सौ सवाल में दे दूं आपको, और ऐसा नहीं कि केवल सवाल आपको प्रैक्टिस करने के लिए दूं, वीडियो सॉल्यूशन के साथ, और केवल वीडियो सॉल्यूशन नहीं, दी बेस्ट वीडियो सॉल्यूशन के साथ, तो कितना मजा आ जाए। तो भाई इन पंद्रह हजार सवाल का सारा निचोड़ पंद्रह सौ सवाल जरूर जो आपको करने हैं वो मैं आपको बताने वाला हूं मेरे भाई, ध्यान से सुनिएगा दोस्त। <coughs> जब भी कोई पेपर होता है, जैसे उसमें पच्चीस सवाल आए, तो पच्चीस में से बीस सवाल या तो इजी होंगे या मॉडरेट होंगे। बाकी के चार से पांच क्वेश्चन ऐसे हैं जिन पे दाव खेला जाता है, जिनमें असली लड़ाई होती है। इन बीस सवालों को ठीक करने वाले लाखों बच्चे हैं, लाखों लाखों बच्चे, वैकेंसी हजारों में, कभी-कभी तो मात्र सैकड़ों में, यानी कि सारा का सारा खेल इन चार पांच सवालों पे खेला जाता है। और आपके मैथ में सारे सवाल ठीक ना कर पाने का कारण यह है कि आप केवल अपनी पूरी एनर्जी, पूरी ऊर्जा केवल इन बीस सवालों पे लगा देते हो। आपका कभी ध्यान गया ही नहीं कि इन चार पांच सवालों को कैसे ठीक करें। यूट्यूब पे जो आपको पढ़ाया जाता है उसमें भी केवल इन बीस सवालों की तैयारी करवाते हैं ज्यादातर। मैं बहुत ही कम ऐसे टीचर हैं जिनमें से मैं भी हूं कि जो इन चार पांच सवालों को भी लेके चलते हैं भाई कि ये छूट गया तो इसका क्या फायदा, इसे तो दुनिया कर रही है, गधा घोड़ा सब बराबर है। असली खेल यहां खेला जाता है और वो इन पंद्रह सौ सवालों से तैयार होगा। मैंने हर एग्जाम के CGL, CHSL, CPO, MTS, selection post, GD, हर एग्जाम के अर्थमेटिक के बेस्ट 50 सवाल, एडवांस मैथ ज्योमेट्री मेंसुरेशन के बेस्ट 50 सवाल, ट्रिग्नोमेट्री एल्जेब्रा जो है ट्रिग्नोमेट्री एल्जेब्रा कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री के बेस्ट सवाल, बेस्ट 50 सवाल, इनको निकालकर एक पीडीएफ तैयार करी और जिसको मैंने नाम दिया है selection e book. Selection e book, इसमें पिछले चार सालों के सन 2021 से लेकर 2024 तक 1500 बेस्ट क्वेश्चन। यार अपने दिमाग में बिठा लो कि मुझे सारे क्वेश्चन नहीं करने, मुझे सारे क्वेश्चन नहीं करने, मुझे बेस्ट क्वेश्चन करने, मुझे बेस्ट क्वेश्चन करने। अगर कोई बच्चा ये 1500 बेस्ट क्वेश्चन किए बिना पेपर देने जा रहा है तो वो बेटा वो अपने पैरों पर पहली कुल्हाड़ी मार के जा रहा है, उसका तो सिलेक्शन होना नामुमकिन है। और ये 1500 बेस्ट क्वेश्चन की पीडीएफ मैं आपको फ्री तो दे ही रहा हूं, मैंने डाल दिया ऑलरेडी टेलीग्राम पे, लेकिन इनका डिटेल सॉल्यूशन भी मिलेगा विद एक्सप्लेनेशन, एक्सप्लेनेशन के साथ, और मैंने साथ साथ इनमें कॉन्सेप्ट भी समझाया है। ये प्रैक्टिस के लिए और रिवीजन के लिए बेस्ट सोर्स है। आप कुछ भी कर लीजिए, यूट्यूब खंगाल लीजिए, किताबें खंगाल लीजिए, प्रैक्टिस के लिए और रिवीजन के लिए इससे बढ़िया सोर्स पूरी दुनिया, पूरे ब्रह्मांड में उपलब्ध नहीं है। ये लेटेस्ट एग्जाम पैटर्न पर आधारित है और ये वो सवाल है एसएससी के जाबड़ जाबड़, जो एक ही सवाल में एग्जामिनर होता है ना, कभी एक ही सवाल में तीन तीन चार चार सवाल मिक्स करके पूछता है, वो है। इनको करने से आपका दिमाग की नसें खुलेंगी, उन पे जोर पड़ेगा, आपकी प्रैक्टिस बढ़ेगी, आपकी अंडरस्टैंडिंग बढ़ेगी और आपकी एक्यूरेसी बढ़ेगी, आपका कॉन्फिडेंस बढ़ेगा। आपकी दिमाग के नसों को खोल देने वाले 1500 बेस्ट सवाल हैं। लेकिन ये बच्चा अगर घर पे बैठे तो फ्रस्ट्रेट हो जाएगा कि उससे ज्यादातर सवाल इसमें से करना मुश्किल है, इसलिए मैं इनका वीडियो सॉल्यूशन आपको दे रहा हूं। और मेरे दोस्त, ये 1500 सवाल तो आपको करने ही करने हैं और ये पूरे यूट्यूब पर इस चैनल के अलावा कहीं नहीं मिलेगा। पूरे यूट्यूब चैनल पर केवल एक ही है gagan pratap maths यूट्यूब, जहां पे आपको इन सभी सवालों का सॉल्यूशन मिलेगा। 1500 बेस्ट क्वेश्चन का सॉल्यूशन अवेलेबल है हमारे YouTube channel Gagan Pratap maths पर, आप जाके देखिएगा, मैं भी आपको बताता हूं। 15,000 सवाल हटाइए और 15,000 सवाल के औकात के बराबर 1500 सवाल लगाइए और अपना सिलेक्शन कंफर्म करिए। इस यूट्यूब चैनल पर आपको ये 1500 के 1500 क्वेश्चंस का सॉल्यूशन मिलेगा। बाकी हर जब भी आंसर की आती है क्या करते हैं, जो बढ़िया सवाल उनको हटा दे, सबसे आसान आसान सवाल निकाले और वो आपको कराए जाते हैं। भाई उससे क्या फायदा, वो तो बच्चा खुद कर ही रहा है। हम आपको वो चीज कराएंगे जो सबसे इंपॉर्टेंट है, सबसे ज्यादा जो है जरूरी है। अब जैसे एग्जांपल के लिए ssc cgl 2024 का पेपर हुआ, ये पेपर 36 शिफ्ट में हुआ और एक शिफ्ट में कितने सवाल हैं? 25 सवाल, यानी कि टोटल 900 सवाल हैं। अब इन 900 सवाल आपने बताओ, अगर आपको अगले साल इंस्पेक्टर बनना है, इनकम टैक्स बनना है, जीएसटी इंस्पेक्टर आपको बनना है, आपको एएसओ बनना है, आपने 900 सवाल कर लिए? किसी ने नहीं करे ना, आप में से कोई करेगा। फिर आप इच्छा रखते हो कि हम इनकम टैक्स इंस्पेक्टर बन जाए। भाई 900 सवालों में से आप ये वीडियो देखिए जाके, ssc cgl अर्थमेटिक के टॉप 50 सवाल अलग से मैंने सॉल्व कराए। ssc cgl मेरे दोस्तों ये है आपका अलजेब्रा ट्रिग्नोमेट्रिक कोऑर्डिनेट, टॉप 50 सवाल मैंने अलग सॉल्व कराए। CGL 2024 advance geometry mensuration top 50 सवाल मैंने अलग सॉल्व कराए हैं। ये हो गए 50 50 50 150 सवाल। इन 150 सवालों को करने से 900 सवाल के बराबर ही आपको फायदा मिलेगा। मैं बिल्कुल नहीं कह रहा कि आप इन 900 सवालों को करो, मैं बिल्कुल नहीं कह रहा कि आप जो है घंटे घंटे भर की वीडियोस को देखो, उन पर टाइम वेस्ट करो या आप महीने तक बैठ के 900 सवालों को लगाते रहो, लेकिन ये 150 सवाल तो लगाओ ना भाई, इनसे तो आपकी नसें गर्म होंगी, हैं, आपकी अंडरस्टैंडिंग बढ़ेगी। केवल इन तीन वीडियो में पूरे सीजीएल का निचोड़ है। अब किसी बच्चे को सीजीएल 2025 में पेपर देना है और सिलेक्शन लेना है, क्या वो इन 150 सवालों को छोड़ के जा सकता है? बिल्कुल नहीं जा सकता। और हमारे चैनल के अलावा ये वीडियोस आपको कहीं नहीं मिलेगी। कोई मेहनत नहीं करता, कोई मेहनत नहीं करता। बहुत आसान है, बहुत आसान है यूट्यूब पे फ्री बैच पढ़ाना। एक चैप्टर प्रॉफिट लॉस एक क्लास में खत्म। अरे भाई साहब, जब हम बैच एप्लीकेशन पे पढ़ाते हैं तो प्रॉफिट लॉस के 400 सवाल कराते हैं, 400 सवाल। वो 400 सवाल हो ही नहीं सकता कि आप 30 जो है सवालों में प्रॉफिट लॉस चैप्टर खत्म कर दो। मैं उस चीज में विश्वास ही नहीं करता। मैं विश्वास रख, रख, करता हूं कंप्लीट संपूर्ण पढ़ाने में, केवल झूठा बहकावा नहीं देना, ऐसा पढ़ाना कि आपका सिलेक्शन कंफर्म हो, जो चीज आपके एग्जाम में डायरेक्ट काम आए, जो डायरेक्ट हिट करे। इसलिए मैं मेहनत करता हूं बेस्ट क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करवाने पे। कोई भी पेपर हो, केवल एकमात्र हमारा यूट्यूब चैनल है पूरे पूरे यूट्यूब पे, कोई भी पेपर हो, एसएससी का, रेलवे का, कांस्टेबल का, या स्टेट एग्जाम का, जिसकी भी आंसर की आती है सबसे पहले हम उसका यूट्यूब पे फ्री सॉल्यूशन करवाते हैं। समय मिल पाता है तो लाइव, और समय नहीं मिल पाता है रिकॉर्डेड आप ढूंढ के देख लीजिए। हमारे जितनी मेहनत कोई नहीं करता भाई, जितना हमने फ्री कंटेंट अपलोड किया है बिल्कुल कहीं भी नहीं आपको मिलेगा। ये बेस्ट क्वेश्चंस करवाने में बहुत मेहनत लगती है। अगर मैं आपसे कहूं कि 900 में से 150 सवाल को करवाने में जितना समय लगा ना, उससे कम समय में बाकी के 750 सवाल हो जाएंगे।
लेकिन उन साढ़े सात सौ सवालों से आप इतना नहीं सीखोगे जितना इन डेढ़ सौ सवालों से सीखेंगे। इसलिए मैं इस पे ज्यादातर जोर देता हूं। और ये सब सवाल आपको मिलेंगे कहां? आप हमारे यूट्यूब चैनल पर जाएंगे, gagan pratap maths, वहां पर मैंने प्लेलिस्ट बना रखी है, साल दर साल, exam wise exam, chapter wise एकदम जो है प्लेलिस्ट बनी हुई है, उसमें वीडियोस अरेंज है। सबसे पहले SSC 2024 exam best question solution, यहां पे देखेंगे आपको सीजीएल के तीनों एग्जाम की वीडियोस मिल जाएंगी, फिर आपको सीएचएसएल की, सीपीओ की मैं भी आपको खोल के दिखा दूंगा। ऐसे ही प्लेलिस्ट बनी हुई है SSC 2023 exam best question solution, इसमें हर एग्जाम के सीजीएल, सीएचएसएल, सीपीओ, एमटीएस, देखिए एमटीएस का पेपर मैंने सॉल्व करा रखा है, सीपीओ का पेपर सॉल्व करा रखा है, उसकी आपको वीडियोस मिल जाएंगी बेस्ट क्वेश्चंस की, सारे क्वेश्चंस की नहीं, बेस्ट क्वेश्चंस जो जरूरी हैं, जो अर्जेंट आपको करने हैं भाई। और इसी तरीके से ssc cgl 2022 की आपको वीडियोस मिल जाएंगी। मैं आपसे बिल्कुल नहीं कह रहा कि आप पच्चीस पच्चीस हजार सवाल लगाओ या आप पिछले दस दस साल के क्वेश्चंस प्रैक्टिस करो। मैं तो आपसे एक ही रिक्वेस्ट कर रहा हूं कि जो पूरे यूट्यूब पर किसी ने नहीं कराया वो हमने कराया, जैसा किसी ने नहीं पढ़ाया वैसा हमने पढ़ाया, जैसी मेहनत किसी ने नहीं करी वैसी हमने करी। 1500 सवाल मैंने आपको दिए, एक बार आप इनको पूरा करिए, आपको ऐसा निचोड़ मिलेगा मेरे दोस्तों कि आप 25,000 सवाल करने के बराबर खूंखार बन जाओगे। यह मेरा वादा है आप लोगों से। इस यूट्यूब चैनल पर जब आप जाएंगे तो यहां पे प्ले, प्लेलिस्ट वाले सेक्शन में प्लेलिस्ट बनी हुई है, जैसे ये SSC 2024 exam best question solution, ये प्लेलिस्ट बनी हुई है। आप इसकी प्लेलिस्ट जब ओपन करेंगे तो आपको पहले सीजीएल की वीडियोस मिलेंगी जिसमें अर्थमेटिक आपका ये है, ज्योमेट्री है और अलजेब्रा ट्रिग्नोमेट्री। फिर आपको सीएचएसएल की वीडियो मिलेंगी, सीएचएसएल का अर्थमेटिक सॉल्व कराया, ज्योमेट्री मेंसुरेशन सॉल्व कराया, अलजेब्रा ट्रिगो सॉल्व कराया। फिर आपको सीपीओ की वीडियो अर्थमेटिक एडवांस अलग है, सिलेक्शन फेज का पेपर, सिलेक्शन फेज का पेपर कोई नहीं कराया सॉल्व, मैंने कराया। ऐसे ऐसे सवाल आ रखे ना, आपको करते हुए फील होगा कि यार ये तो मेंस लेवल के सवाल है, मेरे से छूट कैसे गए। और जब यही सवाल मॉक उसमें आते हैं मॉक में, तब आप परेशान होते हो कि आपने वो क्रीम तो करा ही नहीं, आपने छना हुआ दूध पी लिया और ऊपर की मलाई आपने छोड़ दी। ये मलाई है, मैंने जीडी का पूरा पेपर सॉल्व कराया हुआ, इंटेलिजेंस ब्यूरो सॉल्व कराया हुआ, यूपीएससी का पेपर सॉल्व कराया हुआ है। ठीक है बच्चे, तो ये क्वेश्चंस आपको मस्ट do हैं जो करने ही करने हैं। आ जाओ। अब आप कहोगे सर ये तो बढ़िया बढ़िया सवाल है, हमें आसान वाले बेसिक क्वेश्चंस कैसे करेंगे? भाई छोड़ता मैं कुछ भी नहीं, करवा देता मैं सब कुछ हूं, लेकिन मेरी एक आदत है, मैं बकैती कम करता हूं, काम ज्यादा करता हूं। कम समय में ज्यादा सवाल कराना, ज्यादा पढ़ाना हमारी आदत है।
मैं, मेरे से बर्दाश्त ही नहीं होता कि मैं एक घंटे में सात सवाल कराऊं, आठ सवाल कराऊं। मेरे से हो ही नहीं सकता कि मैं फ्री बैच के नाम पे जो है एक एक क्लास में, एक सवा घंटे क्लास में चैप्टर खत्म कर दूं, होता ही नहीं। मैं तो बहुत ढंग से ठहर ठहर के पढ़ाने वाला टीचर हूं और एक घंटे में जब तक पंद्रह बीस सवाल बच्चे को ना पढ़ाए जाएं, वो भी अच्छे अच्छे और आसान हो रहे हैं तो तीस पैंतीस, तब तक हमारा मन नहीं मानता। कम समय में ज्यादा कंटेंट, ज्यादा सीखने को आपको मिलेगा, नई नई बातें पता चलेंगी, कॉन्फिडेंस बढ़ेगा मेरे दोस्तों, कॉन्फिडेंस। मुझे आपको बहकावे में नहीं रखना है। अगर आप 2025 में किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, किसी का मतलब किसी की भी, ऐसा नहीं कि आप सीजीएल की तैयारी कर रहे हो तो आप सीएचएसएल के सवालों की इज्जत नहीं करोगे। सेम एग्जामिनर सवाल बना रहा है, सेम लेवल का सवाल आ रहा है, सेम टेस्ट का आ रहा है, सेम ऑर्गेनाइजेशन एसएससी करवा रही है, सेम कंपनी बनाने वाली है पेपर टीसीएस, करना पड़ेगा। 2025 में आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो इन 1500 टॉप क्वेश्चंस को कतई भी ना छोड़ें। और सबसे अच्छी बात, मैंने कोई इसकी फीस नहीं रखी, सभी बच्चों के लिए फ्री है। मैं चाहता हूं कि ये वो प्रीमियम कंटेंट है, प्रीमियम कंटेंट जिसे हम बोलते हैं ना, सबसे महंगी फिल्म है ये, सबसे महंगी। एक वो होती है हर शुक्रवार को फिल्म आती है और शनिवार को उतर जाती है, और एक फिल्म वो होती है जैसे मान लीजिए लगान है जो कई कई महीनों तक चलती रहती है, डीडीएलजे है, सालों साल चलती है, शोले फिल्म है सालों साल चलती है, ये वही शोले फिल्म है, समझ में आया ना। और वीडियो सॉल्यूशन के साथ आपको मिलेंगे और वैरायटी क्वेश्चंस हैं। आप जैसे ही यहां से हमारे टेलीग्राम चैनल पे जाओगे आप पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हो। ये हमारा टेलीग्राम चैनल है maths by gagan pratap, आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। यहां पीडीएफ है, सिलेक्शन बुक अपडेट कर दिया है, इसमें मैंने 2024 के सवाल भी डाल दिए। ऑलरेडी लगभग पांच लाख बच्चों ने इस पीडीएफ को डाउनलोड कर लिया है, पांच लाख बच्चों ने। आप देखिए कंपटीशन किस लेवल का बढ़ता जा रहा है। आखिरी और सबसे इंपॉर्टेंट बात कि सर हम आसान सवाल कहां करेंगे, कैसे करेंगे, तो भाई हमारा YouTube channel maths wonder in seconds, अच्छे बच्चे जानते होंगे, ऐसा यूट्यूब चैनल है जिसके केवल रील देखने से, शॉर्ट्स देखने से ही बच्चों ने प्री पास कर लिया। हमारे पास मैसेज आते हैं, सर मैंने बहुत ज्यादा तो नहीं पढ़ा, पर डेली जो आपकी तीन शॉर्ट्स आती थी, एक सुबह को, एक दोपहर को, एक शाम को, वो मैं डेली देखता था, और पुरानी वाली मैंने सारी देखी थी, और मैंने पच्चीस में से सत्रह, अठारह, उन्नीस, बीस सवाल ठीक कर लिए। मैसेज आते, दिल्ली पुलिस कांस्टेबल का पेपर क्लियर कर लिया भाई इसी चैनल से, केवल शॉर्ट्स देख के। इसमें मैं सारे आसान और रिपीटेड सवाल करवा देता हूं। देखिए होता है ना, बेस्ट क्वेश्चंस तो कर लिए, अब जो इजी सवाल है फिक्स टाइप का, वो एक ही सवाल दस दस शिफ्ट में आ रहा है डाटा बदल के, तो मुझे वो दस बार थोड़ा ना करना है। ऐसे सवालों को मैं रीलों में ही निपटा देता हूं बेटा, रीलों में, है ना। मैं फ्री बैच के नाम पर ढिंडोरा नहीं पीटता, ऐसे सवालों को रीलों में ही निपटा देता हूं। तीस चालीस शॉर्ट्स हमने डाली, सारे सवाल खत्म। यहां आप देखिए, ये हमारा यूट्यूब चैनल है maths वंडर इन सेकंड्स। यहां पे जब आप आओगे तो ये जो सारी आपको शॉर्ट्स दिखाई दे रही हैं, ये मेरे प्यारे भाई ssc cgl 2024 के प्री के पेपर्स की मैं लेटेस्ट, जो भी लेटेस्ट पेपर आएगा उसके आसान सवाल मैं इस चैनल पे सॉल्व करा देता हूं। जैसे ये देखिए एसआई का सवाल है, ये सीजीएल 2024 के प्री के पेपर में आया, मैंने ये करवाया है बच्चों सॉल्व।
नए फॉर्मूले के ज़रिए इसे बाहर निकल गए सवाल की वह साधारण ब्याज की
और अच्छी बात यह है सीजीएल 2024 प्री का है कि मैं आपको साथ-साथ एक होमवर्क क्वेश्चन भी देता हूं। एक मैं आपको सॉल्व कराऊंगा कॉन्सेप्ट के साथ, फिर मैं आपको होमवर्क क्वेश्चन भी दूंगा, जिससे कि आप खुद से भी प्रैक्टिस कर पाएं उसी एग्जाम का। ठीक है जी। अगर आप डेली इस चैनल की वीडियोस को स्क्रॉल करते देखते रहो, देखते रहो, देखते रहो, तो आप 3-4 महीने के अंदर अपने जो है बहुत सुधार महसूस करेंगे। सबसे पहले आपको काम यह करना है कि maths wonder in seconds YouTube पे जाके मेरे दोस्तों आपको सर्च करना है और उसके बाद जो है आपको ये चैनल सब्सक्राइब कर लेना है, maths वंडर इन सेकंड्स। हर बच्चे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। डेली इस पे जितनी भी पुरानी शॉर्ट्स पड़ी हुई है वो जाके देखे। अब जैसे ये कॉन्सेप्ट आया था सर्कल का, ये सवाल सीजीएल के पेपर में पूछा गया, तो, तो भैया पहले मैंने देखो इसका कॉन्सेप्ट समझाया, मैंने इसका कॉन्सेप्ट समझाया, फिर जो लेटेस्ट सवाल आया मैंने वो लेटेस्ट सवाल करवा दिया।
आपके सामने दो सर्कल हैं, दोनों सर्कल आलिंगन कर रहे हैं। सी और डी एक दूसरे काट रहे हैं, ए उनके।
अब इससे ज्यादा हम क्या करें, किडनी कलेजा फेफड़ा गुर्दा निकाल के दे दें क्या भाई? पढ़ाना भी तो है, जिंदा भी तो रहना है। जितनी मेहनत एक इंसान से हो सकती है वो हम फ्री करते हैं। और अगर हम कैरिबिल एप्लीकेशन पे पढ़ाते हैं, बच्चे से थोड़ी सी फीस लेते हैं, तो उसका 1000 गुना बच्चे को डिलीवर करते हैं, 1000 गुना। मेरा मकसद बच्चे का सिलेक्शन करवाना है, उसका सिलेक्शन हो जाएगा, केवल ये एहसास दिलाना नहीं है, फाइनली सिलेक्शन करवाना। और यही कारण है कि जब बच्चे आते तो सबसे ज्यादा यही कहते हैं कि सर मैं जीरो टू हीरो बैच से पढ़ा हुआ था, या मैंने आपकी यूट्यूब की जो प्रैक्टिस वाली वीडियोस आती हैं वो देखी थी। सबसे ज्यादा रिकमेंडेशन यूट्यूब पे हमारी प्रैक्टिस वाली वीडियोस का है। क्यों? कि उसमें ऐसा माल है, उसमें ऐसी मलाई है जो आपको कहीं भी नहीं मिलेगी मेरे दोस्त। दूसरी बात, आ, किसी बच्चे का अगर कॉन्सेप्ट भी कमजोर है तो कॉन्सेप्ट मजबूत करने के लिए ही हमने चैनल बनाया maths concept king. Concept king नाम इसलिए है क्योंकि इस चैनल पर केवल कॉन्सेप्ट की वीडियो अपलोड होती है, केवल कंसेप्चुअल वीडियो। अगर हम कोई टाइप पढ़ा रहे हैं तो उसका कंसेप्चुअल वीडियो यहां पे अपलोड होगा, सारा कॉन्सेप्ट्स आपको यहीं पर मिलेगा सारा। अब जैसे आप आ जाइए, ये हमारा maths concept king YouTube channel है। अब किसी बच्चे को कंपेंडो डिविडेंडो पढ़ना है, योगांतर अनुपात समानुपात नियम उसको नहीं आता, यहां पे वीडियो पड़ी हुई है, जाके पढ़ ले। मैं डेविएशन मेथड पढ़ाता हूं, डेविएशन मेथड किसी को नहीं आता, ये डेविएशन मेथड के यहाँ पे कंप्लीट वीडियो पड़ी हुई है, जाके देखो। Percentage deviation method, deviation method मेरे दोस्तों किस प्रकार से आपको हेल्प करता है मैंने पूरा डिटेल में समझाया है।
ठीक है जी। और जितने भी स्टेट एग्जाम होते, जैसे कांस्टेबल, कांस्टेबल का फ्री बैच मैंने पढ़ाया, फ्री बैच कंप्लीट करके पढ़ाया, फ्री बैच यूपी कांस्टेबल, बहुत सारे बच्चों ने इसकी क्लासेस ली। और रेलवे का फ्री बैच मैं पढ़ा रहा हूं, रेलवे की कंप्लीट प्रैक्टिस ली सबसे पहले हमने शुरू करी, सबसे पहले जब एग्जाम की डेट भी नहीं आई थी, पर जब एक बच्चे इंटरेस्टेड नहीं थे क्योंकि एग्जाम की डेट नहीं थी, तो हमने उसको थोड़ी देर के लिए होल्ड किया। अब दोबारा से एग्जाम की डेट आई, हमने दोबारा पढ़ाना शुरू किया। <clears throat> मेरे भाई ये रेलवे का number system, simplification, surd indices, LCM HCF, percentage, ratio, लाभ हानि, कंप्लीट डिस्काउंट चैप्टर, ये सब मैंने ऑलरेडी पढ़ा दिया है, ये सब मैंने पढ़ा दिया है। और डेली क्लास हो रही है रेलवे की, मॉर्निंग में 9 बजे से 10 बजे के बीच क्लास अपलोड होती है। अब बताओ, अब हम आपके लिए क्या ही करें? ऐसी कौन सी चीज है दोस्त जो मैंने आपके लिए नहीं करी? मेहनत लगती है, मेहनत लगती है रिकॉर्ड करने में, इनको पढ़ाने में मेहनत लगती है। बेस्ट क्वेश्चन छाटना, कंपाइल करना, अरेंज करना, रिकॉर्ड करना, पीडीएफ बनाना, अपलोड करवाना, उसमें बहुत मेहनत लगती है। और ये मेहनत केवल हम करते हैं बच्चे आपके लिए। तो मैंने आपको इस वीडियो में एक चीज़ सिखाई कि अगर सिलेक्शन लेना है तो 15,000 या 25,000 सवाल करने की ज़रूरत नहीं है, बहुत लिमिटेड कंटेंट पढ़ के आप सिलेक्शन ले सकते हो, और वो केवल आपको हमारे YouTube channel Gagan Pratap maths पर मिलेगा। जितने भी एग्जाम में इजी इजी सवाल आते हैं वो तो मैं रीलों में ही निपटा देता हूं, उसके लिए आप maths वन इन सेकंड जो चैनल है हमारा सब्सक्राइब कर लें मेरे भाई। रेलवे की एग्जाम की तैयारी में बच्चे लगे हुए हैं, मैं रेलवे का पूरा फ्री बैच पढ़ा रहा हूं maths concept king YouTube channel पर, डेली क्लास है, वहां पे आप जाके अटेंड करें मेरे दोस्तों। फ्री पीडीएफ, ये सारा कंटेंट फ्री है मेरे दोस्तों, हैं लोग तो पैसे लेके भी नहीं दे पाएंगे भाई साहब ये, हैं। अभी सीजल का पेपर हुआ तो सब फड़फड़ाते हैं, हम सॉल्यूशन कराएंगे, हम सबसे पहले कराएंगे। जब सिलेक्शन पोस्ट की आंसर की आते तो कौन से बिल में छुप जाते हैं, सब कहां चले जाते हैं। Selection post, CPO, GD, MTS सबका पेपर सॉल्व कराओ, यूपीएससी, सीडीएस, हर कोई सॉल्व कराओ, हम कराएंगे भाई। एक बार बरगलाना जो है, उड़ना बहुत आसान है, लेकिन बार बार करके दिखाना बड़ा मुश्किल है। हम बार बार करके दिखाएंगे और आपसे ने तीन, पिछले तीन साल से लगातार करके दिखा रहे हैं। 2022 से मैं बेस्ट पेपर सॉल्व करा रहा हूं, 22, 23 और 24, और अभी 2025 के एग्जाम होंगे वो भी हम सॉल्व कराएंगे, हर एग्जाम सॉल्व कराएंगे, सबसे पहले सॉल्व कराएंगे आपके लिए फ्री में, सबसे पहले, सबसे बेहतर। बस आपको एक काम करना है, थोड़ा सा प्यार दिखा के रखना है, इस वीडियो को शेयर करना है, सपोर्ट करना है और चैनल को सब्सक्राइब करना है। आप जितना ज्यादा अप्रिशिएट करोगे उतनी ज्यादा मैं मेहनत करूंगा यूट्यूब पर फ्री आपके लिए मेरे दोस्त। ठीक है जी, तो ये सारी बातें मुझे बतानी थी। अगर आपको हमारी मेहनत, हमारी रिसर्च, हमारा कंटेंट थोड़ा सा भी पसंद आता है तो आप बड़ा सा लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करिए मेरे दोस्त, और इस वीडियो को उन सभी बच्चों तक पहुंचाइए जो परेशान हैं, जो थोड़े थोड़े मार्जिन से रह जाते हैं सिलेक्शन से, उन तक ये वीडियो पहुंचनी चाहिए मेरे भाई। अगर कोई बच्चा बिल्कुल बिगनर है, अभी शुरुआत कर रहा है और सिलेक्शन लेना चाहता है 2025 और 2026 में उसका टारगेट है, तो भाई कैरविल एप्लीकेशन पर हमारा SSC special zero to hero batch आ चुके हैं, जिसमें मैं मैथ पढ़ा रहा हूं, हमारे गोपाल सर अंग्रेजी पढ़ा रहे हैं, पीयूष सर सबसे best teacher available in market for reasoning, इनसे बेहतर कुछ नहीं, और हमारी जीएस की खतरनाक टीम। ठीक है, तो आप इन बैच में रोल कर सकते हैं। बेसिक टू हाई वाले बैच है, यानी कि बिगिनर बच्चे के लिए जो जस्ट अभी ग्रेजुएट हुआ या फाइनल ईयर में है या 12वीं पास है, जो अभी तैयारी शुरू करेगा, जिसे कुछ भी नहीं पता, तो यहां तैयारी करे। 8-10 महीने हमको दे, 3-4 महीने खुद प्रैक्टिस करे, साल भर में वो तैयार हो जाएगा नौकरी लेने के लिए मेरे भाई। तो आप इन बैच में एनरोल कर सकते हैं, एडमिशन ले सकते हैं, इनके रजिस्ट्रेशन अभी ओपन और इनकी क्लास शुरू हो जाएंगी। ये बैच 2025 के जो है एग्जाम के टारगेट करके हमने तैयार किए हैं और 2 साल इन बैचेस की वैलिडिटी रहेगी और बहुत ही थोड़ी सी फीस में आपको, बहुत मामूली सी, जितना इतना तो 2 महीने का रिचार्ज है आज के जमाने में, ट्रिपल नाइन अगर मैं, मैं आप मैथ का आपको लाइव बैच दे रहा हूं तो मैं आपको, मैं आपको कम से भी कम 1 लाख रुपए का कंटेंट दूंगा, क्योंकि भैया ट्रिपल नाइन में मैं आपको 5000 से ज्यादा सवाल प्रैक्टिस कराऊंगा, 5000 से ज्यादा, और हर एक कॉन्सेप्ट बताऊंगा। ऐसा कोई भी कॉन्सेप्ट नहीं बचेगा, चाहे वो थोड़ा कम इंपॉर्टेंट क्यों ना हो, वो भी आपको पढ़ाया जाएगा, बिल्कुल बेसिक से शुरू से लेकर आखिर तक। और हम अकेले ऐसे टीचर हैं जो ये कहते हैं कि केवल हमारी क्लास देखो, केवल क्लास भर देखने से काम हो जाएगा। क्लास देखो सिंसियरली, नोट्स बनाओ, उसी की प्रैक्टिस करो, उसी का रिवीजन करो, अलग से आपको कुछ पढ़ने की जरूरत नहीं है मेरे भाई। बहुत बहुत धन्यवाद इस वीडियो को देखने के लिए मेरे दोस्त। तो अभी से काम पे लग जाइए, आप अपने डेली शेड्यूल का 1 या 2 घंटा डेली शेड्यूल का फिक्स कर लीजिए कि हमें बेस्ट क्वेश्चंस की वीडियो देखनी है। रात को सोते समय फिक्स कर लीजिए कि हमें maths wonder in second YouTube channel की शॉर्ट्स देखकर ही सोना है, रिवीजन करके ही सोना है मेरे भाई। ठीक है, बहुत बहुत धन्यवाद इतना प्यार दिखाने के लिए जो आप हम यूट्यूब पे सपोर्ट करते हो। हम कहीं भी जाते हैं, हमारे सिलेक्टेड बच्चे मिलते हैं, वो भी हमसे प्यार करते हैं, अप्रिशिएट करते हैं, उनका भी बहुत बहुत धन्यवाद मेरे प्यारे भाई। मेहनत से पढ़ो, सिलेक्शन लो, अपने घर वालों का जो है ध्यान रखो, अपना ध्यान रखो, और अगर वो है आपकी जिंदगी में तो कोशिश करो कि उससे शादी हो जाए। ठीक है भाई, चलिए बाय।